हेलो गाइज, वेलकम तू अनदर वीडियो इन वोरा ग्लाग्स और होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और आज का सीन ही आए कि शिवानी का वोकिंग था मेरा वोकिंग थोड़ा लेट था तो दोपैर के एक बच चुके हैं मैं अपना रेडी को निकालते हैं, यह हैं हमारे कोल्स के रैप, कोल्स में बड़े तरह की रैप्स मिलते हैं., यह जैसे, शॉव्त वायप्स हैं और वैसे यह हीं ब्राउन, होल म मेल, पता यह कितनी की तरह के रैप्स, अर ब्रैट लोलज काल लिआज हैं __ वह कहां पढ़िये सो होफुली यहां पर होनी चीए कड़ाई लेकिन यहां नहीं है ओ हाँ यहां पर पढ़िया कड़ाई को हम लेंगे तो यह कड़ाई में डाल दिया हमने देल तक यह थोड़ा सा गरम हो जाए और तब तक हम निकालते हैं फ्रिंज में से अलू टिक्की यह हमारी है अलू टिक्की यहां पर अलू टिक्की नहीं ज्यादा तर बबल स्कूइक करके कुछ लिखा होता है और क्योंकि यह फ्रोजन है तो फ्रोजन चीज को हम थोड़ी देर थर्टी सेकिंड्स के लिए माइक्रोवे कर लेते हैं तो थोड़ी सॉफ्ट हो जाती है और व करेंगे एड़ और फिर हमारा रैप हो जाएगा फाइनली रेड़ी है तो यह रैप में हमने सबसे पेल एड़ करी है पीजा पास्ता सॉस और अब एड़ कर रहे हैं इसमें मायोनीज और यह तोटली आपे डिपेंड करता है वैसे तो मैं बहुत बड़ा कोई शेफ हूनी क कि मैं आपको पूरी उक्रेडिंग दूं लेकिन फिर भी जितना मैं ट्राय कर रहा हूं और एंड में बताऊंगा कि कैसा इसका टेस्ट बना है और इसके साथ हमने मैयोनीज को एड़ करके और उसके बाद हम थोड़ी सी आड़ कर देते हैं यह ग्रीन सॉस क्योंकि ग्रीन स अच्छा तेज है काफी तिक्की आये बट इसे थोड़ा और अच्छा फ्लेवर आ लाएगा और यह सारी चीज़े एड करने के बाद हम एक टिक्की को लेते हैं और इसको थोड़ा सा मैश करके इसको थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं अच्छा पूरा जाएगा ताकि यह सारे ट्रैप के अंदर टिक्की का फ्लेवर जो है वह आएगा और उसके बाद हम थोड़ी सी एड्ड कर देते हैं अनियन और कैप्सिकम अनियन और कैप्सिकम एड्ड करने के बाद हमारी एक चीज़ को रहीगी जो की है लेटेस इसमें और अब हम इसको रेप करके जो है तोस्टर सो इसको हम कर देंगे डर्रा अर вопрос करें के बाद हम इसको लगा देंगे टोस्टर में तांकि जो यह रैप है यानि रोटी है यह भी थोड़ी सी जो बन जाए बेक हो जाए अधर्वाइस यह बिल्कुल रहा रहा लगेगी तो थोड़ा सगी अपलाए करके टोस्टर में मैंने इसको लगाने लगा हूँ बनने के लिए तो यह सरी चीजे करके मैंने अपना राप नाने के एक्सपेरिमेंट कर दिया है शुरू और इसमें थोड़ा समयने सॉल्ट भी आइड कर दिया है डोंगो कि सॉल्ट आड करते हैं या नहीं करते हैं आज पता चलता है कि मेरा रैप जो है वो कितना पूचा बनाया और कितना तो अच्छा नहीं बने यह हमारा रैप बनके हो चुका है और सौसेज इसमें से बहले बाहर आरही है यहने कि बहुत अच्छी खासे सौसेज मैंने इस पर डाल ली है कि मुझे तोड़ा सा सौसी अच्छा लगता है तो लेट सी कि विसका टेस्ट कैसे है तो रैप बनाने का एक्सपेरिमेंट जो है वो तो हो चुका है सक्सेस्फुल योगि मुझे नहीं दखता था कि इतना अच्छा रैप मुझे बन पाएगा और एक दो रैप बनाये मैंने और आप किचन देखो सी किचन में क्या ही मैंने बनाया है और दो चीज़े बनाई और किचन का हाल ऐसा हो रखा है और यह सारी किचन को में को जाने से पहले वाइंड अप भी करके जाना पड़ेगा तो आज के लिए इतना ही मैं अपना खाना बगारा खा के अब जा रहा हूं अपने काम पे और आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और थेंक्स फर वाचेंग सी यू इन एक्स्ट वीडियो